वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ whatsapp par full dp kaise lagaye. दोस्तों अगर आप भी अपना whatsapp पे full dp लगाना चाहते हैं, कई बार क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पर जो है हम अपने whatsapp में जो है full dp लगाने जाते हैं तो यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर कभी-कभी सर कट जाता है या फिर कभी-कभी यहाँ पे पैर कट जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे यहाँ पे एडजस्ट कर रहा हूँ, फिर भी दोस्तों कभी यहाँ पे सर कट रहा है, कभी पैर कट रहा है। तो दोस्तों इस चीज़ को आप कैसे यहाँ पे ठीक कर सकते हैं, किस प्रकार से आप whatsapp पे full dp लगा सकते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। hello dosto, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। whatsapp पे full dp लगाना काफ़ी आसान है। इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको जो है यहाँ पर सबसे पहले अपना यहाँ पे जो है गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। और गैलरी को ओपन करने के बाद उस फ़ोटो को यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है जो फ़ोटो को अपने डीपी में लगाना है। जैसे कि ये फ़ोटो है और जो है हम इसको फुल साइज़ में यहाँ पे डीपी में लगाना चाहते हैं, तो नीचे के साइड में आपको पेंसिल वाला आइकन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए। और फिर यहाँ पे जो है इस फ़ोटो को आपको यहाँ पे क्रॉप के ऑप्शन पे क्लिक करके इस फ़ोटो को आपको रोटेट करना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और इसको क्या करना है, आपको सेव कर लेना है। यहाँ पे सेव का बटन है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और इसको यहाँ पे सेव कर लीजिए। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, इसका यहाँ पे जो है एक स्क्रीनशॉट लेना है। चलिए मैं यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट ले लिया है, ठीक है। अब आपको इसको कट कर देना है। आपको यहाँ पे मैं सिंपल तरीका बता दिया हूँ, ठीक है। यहाँ से जो है आपको अब क्या करना है, अपना whatsapp को ओपन करना है, ठीक है। अब whatsapp को ओपन करने के बाद जो है ऊपर एक साइड में थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग वाला बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे क्लिक करना है अपने नाम पे, और जैसे नॉर्मल प्रोफाइल लगाते हैं सिंपली आपको कैमरा वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे में गैलरी का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और इसके बाद जो है जो फ़ोटो को आपने स्क्रीनशॉट मारा था उस फ़ोटो को सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करते हैं और इस फ़ोटो को हमने स्क्रीनशॉट मारा था, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है ये फ़ोटो आप देख सकते हैं फुल साइज़ में आ चुका है। अब इसको यहाँ पे आपको रोटेट करना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। मैंने रोटेट कर लिया है। अब आपको डन वाला बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो है आपका फुल साइज़ फ़ोटो लग जाएगा और वो भी बहुत ही आसानी तरीके से वन क्लिक में। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।